हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks और आज हमारे पास यहां पर है xiaomi का Xiaomi 11i HyperCharge। तो 11i HyperCharge का तो बहुत ज्यादा क्रेज है ही, काफी सारे लोगों ने लिया है, हमने इस पे कुछ वीडियोस भी बनाई है और आज इस वीडियो में हम लोग लेके आए हैं xiaomi HyperCharge के लिए एक original full screen tempered glass जो आपके फोन को स्क्रैच से बचाएगा, डस्ट से बचाएगा और बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंसी इशू नहीं होगा, एकदम ट्रांसपेरेंट है, बहुत सही वर्क करेगा। ये आ जाता है गियर वाले डॉट कॉम की तरफ से। तो यहाँ पे ये हमारे पास प्रोडक्ट है और ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे इनका नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, इस पे आप व्हाट्सएप करके डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं, डिस्काउंट कूपन वगैरह मांग सकते हैं। प्ले स्टोर पे भी इनका ऐप अवेलेबल है। तो बॉक्स को साइड कर देते हैं और ये शीट यूज कर लेते हैं क्योंकि फोन पे स्क्रैच लगने का भी तो डर होता है। तो यहाँ पर जो है देख लेते हैं, कुछ फोन इस तरह से हमने रख लिया है। जब आप ये काम करेंगे यानी टेम्पर्ड ग्लास लगाने का काम करेंगे, टेम्पर्ड ग्लास देख सकते हो आप, सुपर डी का एक प्रीमियम क्वालिटी का टेम्पर्ड ग्लास आ जाता है। और जब आप ये काम करेंगे तब आप क्या चीज ध्यान में रखेंगे कि फोन के ऊपर एक पतली सी फिल्म लगी हुई होगी, उसको उखाड़ना होगा, थोड़ा सा दिक्कत होता है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि उनके फोन पे गोरिल्ला ग्लास है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भाई फोन पे गोरिल्ला ग्लास हो चाहे बुलेट प्रूफ ग्लास हो, वो तो टूटेगा ही ना, फिर वो महंगा पड़ेगा। इससे बढ़िया है कि आप एक टेम्पर्ड ग्लास यूज करो जो फोन को स्क्रैच से बचाए। साथ में हमें यहाँ पर एक क्लीनिंग किट मिल जाता है। इस क्लीनिंग किट के अंदर जो है आपको कई सारी चीजें मिल जाती हैं क्लीन करने के लिए, जैसे कि एक, अ, डस्ट स्टिकर है, ये सॉरी क्या बोलते हैं इसको, अ, जो भी बोलते हैं, क्लीनिंग क्लोथ बोलते हैं, हाँ, तो क्लीनिंग क्लोथ आपको देखने को मिल जाता है। साथ साथ एक सैनिटाइजर मिल जाता है। कोविड के टाइम में मुझे मेरे हिसाब से ये पिछले एक साल से ज्यादा से जो है सैनिटाइजर दे रहे हैं। और यहाँ पे एक आपको बड़ा वाइप मिल जाता है, एक छोटा वाइप मिल जाता है, एक डस्ट अब्जॉर्बर मिल जाता है। डस्ट अब्जॉर्बर की जरूरत उन लोगों को पड़ेगी जिनका फोन पुराना है, नए वालों की जरूरत नहीं है। जैसे देखिए यहाँ पे हमने वाइप वन निकाला। अब वाइप वन से आपको जो है काफी ज्यादा इसमें लिक्विड होता है, अल्कोहल, तो इससे आप अपने स्क्रीन को बढ़िया से जो है क्लीन कर लेंगे। नया फोन है तो ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, बस इस चीज को ध्यान रखना है कि ये रिकॉर्ड करते मतलब ये करते वक्त आपको सर को फोन के ऊपर नहीं लाना है। अगर आप सर को फोन पे लाओगे तो ये बढ़िया से नहीं चिपकेगा, ठीक है, डस्ट घुस जाएगा। साथ साथ खिड़की, दरवाजा और पंखा, ये तीन चीज बंद रखना। हालांकि विंटर का टाइम है तो पंखा शायद ही कोई चला रहा हो। खैर, तो यहाँ पे ये वाइप टू देखने को मिल जाता है। वाइप टू सूखा हुआ होता है, इसमें कुछ नहीं होता है। वाइप वन से जो बचा कुचा लिक्विड है ये आप वाइप टू से पोंछ के हटा सकते हैं। वाइप टू जो है इसीलिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने फोन के स्क्रीन को चारों तरफ से जो है साफ कर लिया है। और टेम्पर्ड ग्लास कई क्वालिटी के आते हैं, तो I hope कि आप कोई चीप टेम्पर्ड ग्लास ना लगाओ, क्योंकि उससे जो है आपका डिस्प्ले भी खराब होता है, उखाड़ते वक्त वो टेम्पर टूट जाता है। और इस टेम्पर्ड को ग्लास को क्या है, आप पांच बार लगाओ, दस बार लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे हम साइड में हटा रहे हैं इसलिए क्योंकि इसको हटाते वक्त भी डस्ट जो है फोन के ऊपर पड़ ही जाता है थोड़ा बहुत, जैसा कि आप देख सकते हैं डस्ट थोड़ा बहुत आ गया, तो इसको ध्यान में रखना है क्योंकि ये जो है चिपक जाएगा और वहां पे एयर आ जाएगा तो ठीक नहीं लगेगा, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। फिर आपको ऊपर से लेके नीचे तक प्रॉपर मिलाना है और इस तरह से छोड़ देना है। जैसा कि आप देख सकते हो ये लग गया है और एयर निकालने के लिए बीच में एक बार प्रेस कर दो तो एयर जो है चारों बगल से निकलने लगेगा अपने आप। जो थोड़ा बहुत एयर बचेगा उसको निकालने का तरीका मैं आपको बताता हूं। हाथ को ऐसे उंगली रख के प्रेस करना है हल्का हल्का, ज्यादा कस के नहीं, वरना पता चला टेम्पर टूट गया और बहुत ज्यादा प्रेस कर दिए तो हो सकता है कि फोन भी टूट सकता है। ठीक है, तो यहां पर देखिए कुछ इस तरह से हमने जो है मैक्सिमम एयर निकाल लिए हैं। अब जो एयर हल्का फुल्का बचा है उसको कैसे निकालें, ठीक है, तो यहां पर साइड में आप जो है लॉन्ग प्रेस करेंगे, लॉन्ग प्रेस, लॉन्ग प्रेस नहीं, हल्का सा उठाएंगे इसको और फिर से दबा देंगे कस के। ठीक है, तो क्या होगा कि जो भी एयर यहां निकला हुआ था ये चला गया, यहाँ पे एयर बाकी है, यहाँ पे भी हम हल्का सा दबाएंगे और ऐसे प्रेस करेंगे, एयर निकल जाएगा। यहाँ पे कोना में हल्का सा एयर है, यहाँ पे भी प्रेस करेंगे ऐसे, एयर जो है निकल जाएगा। ठीक है, कुछ इस तरीके से आपके फोन के अंदर जितना भी एयर है वो निकल जाएगा और टेम्पर्ड ग्लास कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब आपका फोन अगर बाय चांस इस तरीके से गिरता भी है, वैसे तो मैं इस पे गिरा रहा हूं क्योंकि क्यों तोड़ू मैं टेम्पर, तो ये जो है इस तरीके से लग जाएगा और आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया जो है लुक आ रहा है इस टेम्पर का, कितना बढ़िया क्वालिटी पे जो है चल रहा है। ठीक है, टच में कोई दिक्कत नहीं है, फुल बढ़िया वर्क कर रहा है, साथ ही साथ डिस्प्ले क्वालिटी में भी कोई इशू नहीं है। अब रही बात के कवर, तो आउट ऑफ द बॉक्स में ये कवर है, इस कवर को हम लगा के देखते हैं कि कवर लगाने पर क्या टेम्पर ग्लास रहता है या उखड़ जाता है, क्योंकि बहुत सारे कवर में प्रॉब्लम होती है, बहुत सारे टेम्पर्ड ग्लास में प्रॉब्लम होती है। मोस्टली जो है प्रॉब्लम ये अकर होती है कवर की वजह से, क्योंकि कवर जो है आपका वो टेम्पर्ड ग्लास को सपोर्ट नहीं कर पाता है, क्योंकि जो है टेम्पर्ड ग्लास फुल स्क्रीन होता है और कवर जो है हल्का सा स्क्रीन को कवर करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है, कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं हुआ इस कवर को लगाने से। इस वीडियो में बस इतना ही। प्रोडक्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके परचेस कर सकते हैं। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a great day. Video को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करें और Xiaomi 11i HyperCharge और हाइपर चार्ज हटा दो तो जो दूसरा मॉडल है उसमें भी यही टेम्पर लगेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। और इसकी और वीडियोस देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करके रखें।